भट जी के संग कुदरत के रंग में आज हम जानेंगे बावबा के बारे में ये दुनिया का वो अनोखा पेड है जिसमें हजारों लीटर पानी भरा रहता है छाल और फलों के 300 से अधिक उप्योबूं के साथ एडन सोन्या डिजिटाटा यानि की बावबा का पेड कई स्वदेशी उपचारों, परंपराओं और लोख कताओं की जड़ है इसलिए इसे जीवन का व्रिक्ष के नाम से भी जाना जाता है भारत में बावबा को कल्प प्रिक्ष या मननत पूरी करने वाला पेड बाना जाता है और कहा जाता है कि ये पेड देवताओं और राक्षसों के समुद्र मन्थन से निकला था सौ फीट तक उंचे ये पेड विशाल है और आश्रय भोजन और पानी प्रदान करते हैं ये मिट्टी की स्थिती को नम रखने में मदद करते हैं पोशक तत्वों के पुनर चकरण में सहायता करते हैं और अपनी विशाल जड से मिट्टी के कटाव को भी धीमा करते हैं बावबा का एक अकेला पेड एक हजार एक सो नवासी गैलन तक पानी धारन कर सकता है कारबन डेटिंग से पता चलता है कि 3000 साल तक जीवित रहने वाला ये पेड शुष्क जलवावयू में ऐसी जगाओं पर रहता है जहां और कुछ नहीं पनप सकता इसकी मोटी रेशिदार छाल आग प्रतिरोधी है और भले ही ये पूरी तरह से जल जाए पर सदैव जीवित रहता है बावबा का पेड, सुरक्षा, भोजन, कपड़े और दवा के साथ साल कई उप्योगी वस्तुएं बनाने के काम भी आता है बावबा का गूदा, बीच, पत्तियां, फूल, जने और जन, कपड़े और दवा के साथ साथ कई उप्योगी वस्तुएं बनाने के काम भी आता है बावबा का गूदा, बीच, पत्तियां, फूल, जने और छाल सभी खाने योग्ये हैं स्थानिय लोग बुखार के खिलाफ पत्तियों का उप्योग करते हैं और फूलों के अर्ख से श्वशन संबंदी विकारों का इलाज भी करते हैं बावबा के फल को खाया जा सकता है इसका ताज़ा पेय, जैन या कॉफी बनती है छाल से रसी, चटाई और टोक्रियों से लेकर कागज और कपड़े तक बनाए जा सकते हैं इसके पत्तियों की सब्जी बनती है, इसके फूल से हमें गुन और बीज से तेल भी मिलता है